हेलो फ्रेंड्स, आज हम बायो का पहला चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, जो सबसे स्टार्टिंग स्टार्टिंग होता है basic living and non living things के बाद। ये जो चैप्टर Biology जो होती है सिक्स्थ क्लास से स्टार्ट हो जाती है असली में, जो सीबीएसई में साइंस के हिसाब से देती है, बस आईसीएसई बोर्ड में ये डिवाइड हो गया। तो मैं आपको आईसीएसई के हिसाब से पढ़ा रहा हूँ, बस आप सीबीएसई वाले बच्चे भी इसमें देख सकते हैं। चलो पहले हम पूछते हैं Biology क्या होता है। Biology जो होता है स्टडी ऑफ लिविंग थिंग्स ही होता है, जो जीव जिसमें जान हो वो चीज़ें Biology में आते हैं। यहाँ पर Biology के टू ब्रांचेस दे रखे हैं, जूलॉजी और botany. Zoology study of animals including human and relationship with other organism, और बॉटनी भी दे रखी है, जो ब्रांच है बॉटनी की यहाँ पर दे रखा है वो प्लांट्स के लिए होता है। बस आप जब बड़े हो जाओगे तो जूलॉजी में बहुत सारे पार्ट आएंगे जिसमें वायरलो-, वायर, वायरसोलॉजी, एंटमोलॉजी। तो अब यहाँ पर दे रखा है इंपॉर्टेंस ऑफ Biology। Biology किस किस के लिए, knowing about the living thing, living thing के बारे में जानने के लिए, अंडरस्टैंडिंग डिसीज, जो बीमारी फैल रही है उसे कंट्रोल कैसे करा जाए, प्रिकॉशन कैसे लिया जाए उसके लिए। फूड क्रॉप, पहले ज़माने में फूड क्रॉप बहुत कम हुआ करती थी, इसलिए भूखमरी हुआ करती थी। बस आजकल भूखमरी कम हो गई है क्योंकि फूड क्रॉप अच्छे कर करते हैं, बेटर क्वालिटी के, लार्ज क्वांटिटी में, कम सॉइल में। तो Biology इसलिए भी आती है। कंट्रोल ग्रोइंग पॉपुलेशन, Biology आपको हेल्प भी करेगा कि पॉपुलेशन कैसे कंट्रोल किया जाए, और कंट्रोल द पॉल्यूशन, और चूज़ अ करियर। करियर को भी बहुत सारी वाइड Biology में वाइड करियर इस्तेमाल किया जाता है। Study of insect, study of study of insect, rat, dog, इतने सारे एनिमल्स, तो वेटरनरी और अलग-अलग उसके फील्ड। अब चलते हैं हम बेसिक चीज़ में जो होते हैं लिविंग और non living thing. आपको पता है लिविंग थिंग कौन-कौन सी होती है, जो चलते हैं, बोलते हैं, जो आपसे बात करते हैं, देख सकते हैं, ये आपको लगता है लिविंग थिंग होती है। असली में लिविंग थिंग आप सोचोगे रोबोट भी फिर लिविंग थिंग हो सकता है, बस रोबोट एक लिविंग थिंग नहीं होता, वो चलता है, बात भी कर सकता है, बस हम उसे प्रोग्राम करते हैं। घड़ी की सुई भी चलती है, बस उसमें मैकेनिकल एनर्जी लगती है। तो मैंने यहाँ पर जैसे कुछ लिविंग के एग्जाम्पल दे रखे हैं, ये एक्टिविटी है, cow, cat, dog, lion, bird. और यहाँ पर जो नॉन लिविंग है, ब्रिक, पेन, पेन, जो आपको पता है जो सारी थिंग्स होती है वो नॉन लिविंग। अब यहाँ पर हम चलते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिविंग थिंग्स। ये नौ चीज़ें होती है जो कैरेक्टराइज करते हैं living thing. Body made up of cells, यहाँ पर सेल्स वो नहीं है जो घड़ी में इस्तेमाल किए जाते हैं, सेल्स होता है बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ।
Growth, life, fixed life span, nutrition, respiration, secretion, responsiveness and reproduction. चलो फिर हम पहले चलते हैं। Body cell, body made up of cell. और जो मैं अभी कह रहा था, सेल ये वो नहीं है जो घड़ी में इस्तेमाल करी वही सेल होती है। ये सेल वो है, cell is a basic unit of life. जब आप सेवन्थ में आओगे तब ये सिक्स्थ का बेसिक है। अगर आप सेवन्थ में आओगे तो आप सेल्स के बारे में और डिटेल में ज़्यादा जानोगे। सेल के अंदर क्या-क्या होता है, न्यूक्लियस, प्रोटोप्लास्ट, साइटोप्लाज्म, माइटोकॉन्ड्रिया। बस ये एक मैं आपको ग्रिम्स देने के लिए ऐसा कर रहा हूँ। बस आपको यहाँ पर न्यूक्लियस याद रखना है और ये याद रखना है कुछ ऑर्गेनिज्म जो होते हैं मल्टी सेलुलर होते हैं और कुछ ऑर्गेनिज्म जो होते हैं यूनिसेलुलर होते हैं। और सेल, बहुत सारे सेल मिलके, ये भी एक ग्लिम्स है, जो आप बड़े होंगे थोड़ा सेवन्थ में आओगे तब उसके बारे में जानोगे। सेल्स, बहुत सारे सेल मिलके टिश्यू बनते हैं, बहुत सारे टिश्यू मिलके ऑर्गन बनते हैं और बहुत सारे ऑर्गन मिलके ऑर्गन सिस्टम बनते हैं और बहुत सारे ऑर्गन सिस्टम मिलके ऑर्गेनिज्म बनता है। चलो फिर आपने बॉडी सेल बारे में तो जान लिया होगा। चलो फिर हम देखते हैं यहाँ पर क्या है। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, कौन कौन से यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं मैं आपको बताता हूँ। अमीबिया और पैरासीशियम, ये दोनों जो होते हैं ये एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं। और मल्टी सेलुलर कौन कौन से होते हैं, डॉग, कैट, ये सारे एक मल्टी ऑर्गेनिज्म होते हैं। लिविंग थिंग में भी सिंगल सेल्ड और मल्टी सेल्ड, ठीक है। ये आपका पहला पॉइंट होता है लिविंग का, जो बॉडी सेल से बनी होती है। चलो अब आगे चलते हैं मूवमेंट में। मूवमेंट ह्यूमंस और प्लांट वो फूड के लिए करते हैं, वाटर के लिए करते हैं। बस एक प्लांट में एक चीज़ होती है कि पांच रिस्पॉन्सेज से भी वो लोकोमोशन करते हैं। यहाँ पर लिखा है such movement place to place is called locomotion. ऐसे मूवमेंट को हम लोकोमोशन कहते हैं। Moving from one place to another is known as locomotion. तो लोकोमोशन में आप क्या जानो, जैसे यहाँ पर टाइगर ये फूड के लिए लोकोमोट करते हैं, बस ऐसा नहीं है कि यही करते हैं। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म भी लोकोमोशन करते हैं, जैसे पैरासीनियम, पैरासीनियम सीलिया से करता है। उनकी हेयर लाइक स्ट्रक्चर होती है, अभी मैंने दिखाया था यहाँ पर सीलिया बड़ा कर देता हूँ, यहाँ पर हेयर लाइक स्ट्रक्चर है, तो इनका जो सीलिया से ये लोग लोकोमोशन करते हैं। चलो फिर, और ये जो पैरा, ये अमीबा, अमीबा के पास एक सूडोपोडिया होता है जो फॉल्स लोकोमोशन करती है। अब लोकोमोशन एक बड़ा टॉपिक है, वो भी आपको मैं बाद में बताऊँ। बस ग्लिम्स में यह याद रखो कि जो छ-, क्या बोलते हैं, जो लिविंग बीइंग है वो लोकोमोट भी करते हैं, किस लिए, फूड और शेल्टर के लिए। ये बेसिक पार्ट है, ठीक है।
लोकोमोशन के लिए यहाँ पर मैंने एक बार बताया था कि प्लांट जो होते हैं, प्लांट पांच तरह के लोकोमोशन भी करते हैं, एक टच, एक लाइट, एक वाटर, एक ग्रेविटी, ठीक है, और ग्रेविटी। जैसे यहाँ पर सनफ्लावर है, जो लाइट जिस तरफ मूव करती है उस तरफ ही होता है। टच, कभी कभी आपने देखा होगा वॉल से टच होके भी वो हो जाती है, तो ये सब होता है। और यहाँ पर देखते हैं फिर ये सारे एग्जाम्पल है। सो जो सब है लोकोमोशन करते हैं। कुछ कुछ प्लांट को आप टच करोगे तो वो खुल जाएंगे, बंद कर जाएंगे, वो सारे भी एक एग्जाम्पल होते हैं, ठीक है। सेंसिटिव प्लांट ये लिखा ही है, वो भी लोकोमोट करते हैं। यहाँ पर दे रखा है some non living thing also move, जो नॉन, मैंने पहले भी बताया था, नॉन लिविंग रोबोट चल सकता है, घड़ी चल सकती है, मोटर चलता है, बस ये सब किससे चलता है? मैकेनिकल एनर्जी से। और हम किससे चलते हैं? क्या अपने अंदर की केमिकल एनर्जी से, ठीक है। यहाँ पर ये लिखा है non living things are moved some outside और एनर्जी, और जो हम है clue they move by mechanical energy, वो सारी मैकेनिकल एनर्जी से और हम सारे केमिकल एनर्जी से, ठीक है। केमिकल एनर्जी कब होती है? रेस्पिरेशन के बाद, ये अभी इसी में आएगा। चलो हम चलते हैं और आगे, और आगे हो गया growth from tiny to large, ठीक है। When we are born we were small baby through the year, but अब मैं ये रीड करके तो मैं बता नहीं रहा, आप चाहो तो रीड कर सकते हो, बस बताता हूँ आपको सिंपली जिससे आपको समझ आए। जब हम छोटे बच्चे होते हैं हमारी ग्रोथ कम होती है, बस हम जब बढ़ते हैं तो ग्रोथ बढ़ जाती है। प्लांट भी छोटा होता है, ग्रोथ बढ़ते रहती है, बढ़ते रहती है। ये भी एक सेल डिवीजन के कारण होता है। और ये सेल डिवीजन को मैं आपको ग्लिम्स देता हूँ, इसे कहते हैं माइटोसिस। जब आप टेंथ में आओगे ना तो ये माइटोसिस के बारे में जानोगे। अगर biology आपको ज़्यादा ही अच्छी पढ़नी हो तो मेरे से पढ़िए। जब माइटोसिस जो होगी वो आपको टेंथ में आएगी। सेल डिवीजन, बहुत दो तरह के सेल डिवीजन होते हैं, एक माइटोसिस और मियोसिस। बस इतना आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको ये याद रखना है इसमें जो ह्यूमन बीइंग्स है वो एक सीमित लिमिटेड टाइम तक उनकी बॉडी ग्रोथ होती है और जो उनके ऑर्गन्स में इंजरी होती है उनका रिपेयरमेंट होता है, वो भी एक ग्रोथ है, ठीक है। बस जो प्लांट है वो ओवर the time tip से बड़े होते रहते हैं, बड़े होते रहते हैं, हर उनकी लिमिट होती है कि वो हाइट उनकी बढ़ते रहे। और गर्ल्स की क्या होती है, एटीन, बस एक फिक्स नहीं है, एटीन से आगे भी हो सकता है। कुछ कुछ कभी कभी ऐसा एक केस होता है जब हाइपोथ पिट्यूटरी ग्लैंड ज़्यादा ही सिक्रीट करे, हमारी हाइट कैसे बढ़ती है? ग्रोथ हार्मोन से। ये भी एक छोटा सा ग्लिम्स दे रहा हूँ कि हार्मोन से हमारी हाइट बढ़ती है, वो होता है ग्रोथ हार्मोन्स। तो बस इतना याद रखिए, अगर ग्रोथ हार्मोन ज़्यादा बढ़ जाए तो आपकी ग्रोथ होते ही रहेगी। ये एक्टिविटी दे रखा है जो, और ये याद रखो ऑल लिविंग बीइंग जो और प्लांट होते हैं वो ग्रो ही होते रहते हैं। यहाँ पर एक चीज़ ये दे रखी है, या चेयर और टेबल लॉन्ग पीरियड वो ग्रो होते हैं? नो। बस आप मर्ड ले लो, जैसे एक मर्ड के ऊपर मर्ड डालते रहो तो एक आपको फोर्स लगाना, एडिशनल वर्क करना पड़ेगा जिसके कारण वो ग्रो होंगे। अब यहाँ पर देखो फिक्स्ड लाइफ स्पैन, ऐसे तो इस दुनिया में कोई भी चीज़ हमेशा चलेगी नहीं, सबका एक लाइफ स्पैन होता ही है। बस इंसान का ये जो फिक्स्ड लाइफ स्पैन है, इंसानों के लिए यहाँ पर ये क्यों कहा गया है, जैसे इंसान होते हैं 120 साल तक जी सकते हैं नॉर्मली, नॉर्मली जो इनकी लाइफ स्पैन होती है 120 साल तक की होती है, ठीक है। ये देखो मैं आपको एक चार्ट दिखा रहा हूँ, यहाँ पर एनिमल्स 80 से लेके 100 ईयर्स लिखा है। बस ऐसा नहीं है पहले टाइम पे 120 तक भी जीते थे। टोटोटाइज यहाँ पर लिखा है 180 से, पैरेट, ईगल, ये सारे एक लाइफ स्पैन है, ये सब लाइफ स्पैन आप चाहो तो याद कर सकते हो। तो ये जो लाइफ स्पैन है, लाइफ स्पैन क्या होता है? The period between the, the period between the birth and life span होती है। कोई कोई लोग 30 साल में मर जाते हैं, कोई कोई पैदा होते टाइम में मर जाते हैं, वो बस इंसिडेंट होता है। एक्सीडेंट से मरना, हार्ट अटैक से मरना, कैंसर से मरना, ये सब लाइफ स्पैन नहीं है, एक इंसिडेंट है। तो ये सब आपको नहीं पढ़ना, बस ये पढ़ना है कि ये सारे लाइफ स्पैन है, याद रखो, नॉलेज बढ़ाओ, बस लाइफ स्पैन की डेफिनेशन याद करो सिक्स्थ क्लास के लेवल तक। चलो अब आगे चलते हैं न्यूट्रिशन में। न्यूट्रिशन क्या होता है? हम कुछ खाते हैं तो हमें न्यूट्रिशन मिलता है, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, ये सब भी पढ़ेंगे आगे। कार तीन बेसिक कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन्स, ये तीन चीज़ होती है जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। प्रोटीन क्या करता है? प्रोटीन आपको जो है, जो आपके मसल्स में चोट, मतलब कहीं भी इंजरी लग जाए तो उसे सही करता है, रिकवर करता है, तो इसलिए प्रोटीन की ज़रूरत पड़ती है। प्रोटीन में एग्जाम्पल कौन कौन से आते हैं? प्रोटीन में एग्जाम्पल होते हैं पल्सेस, राजमा, जितने भी छोले हो वो प्रोटीन आता है। कार्बोहाइड्रेट और फैट्स, ये दोनों एक तरह से एक ही चीज़ होती है। फैट ऑयल चीज़ होती है, कार्बो ऑयली चीज़ होती है। राइस में कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है। फाइबर भी एक चीज़ होती है, जैसे रफ के रफेज, ये सब भी हमें खाना चाहिए जिससे हमारा कॉन्स्टिपेशन, जो डाइजेशन है वो प्रोसेस अच्छा हो, ठीक है। वाटर में सबसे ज़्यादा मिनरल है, वाटर भी चाहिए, जो वाटर में मिनरल होगा तो चाहिए। डिस्टिल्ड वाटर आप पियोगे तो नहीं होगा। डिस्टिल्ड वाटर क्या होता है, जिसमें कोई आयंस नहीं होते। हम पानी पीते हैं उसमें बस हमें प्योर पानी कहते हैं। मिनरल वाटर है, यही सुना होगा आपने, मिनरल वाटर, उसमें आयन होता है। आयोडीन की भी ज़रूरत पड़ती है जो सॉल्ट होता है। तो न्यूट्रिशन आपको चाहिए ही चाहिए, और वही न्यूट्रिशन अगर आपको मिल रहा है तो न्यूट्रिशन मिल के एक तरह से आप कहोगे ह्यूम लिविंग थिंग है मैकेनिकल फोर्स का, ठीक है। तो हम चलते हैं आगे, मैं आगे दिखाता हूँ आपको क्या होता है चीज़ें। रेस्पिरेशन, ठीक है। अभी मैंने न्यूट्रिशन बताया आपको, अब मैं आपको बताता हूँ रेस्पिरेशन के बारे में। रेस्पिरेशन होता क्या है? रेस्पिरेशन जो रिलीज ऑफ एनर्जी होती है, आपको न्यूट्रिशन तो मिल गई, बस आपको एनर्जी नहीं मिला, वो स्टोर हुआ। तो वो कैसे हुआ? डाइजेशन के बाद आपके लीवर जो है ग्लूकोज को स्टोर कर देता है, यहाँ पर रिलीज ऑफ एनर्जी। तो ये रेस्पिरेशन होता है जब आपका ऑक्सीजन मिलता है। यहाँ पर लिखा है the energy is provided is a release of energy. Breathing और रेस्पिरेशन में अलग होता है, ब्रीथिंग सांस लेना, सांस छोड़ना, ठीक है। तो यही होता है रेस्पिरेशन की बातें, ठीक है, रेस्पिरेशन की बातें। और न्यूट्रिशन में मैंने आपको एक चीज़ बताना मैं भूल गया, वो याद रखो, न्यूट्रिशन जो होते हैं प्लांट्स ऑटोट्रॉप्स होते हैं, ठीक है, और एनिमल हेटरोट्रॉप्स होते हैं। ऐसे बैक्टीरिया, कुछ बैक्टीरिया भी होते हैं जो ऑटोट्रॉप्स नहीं कीमोट्रॉप्स होते हैं, जो केमिकल से अपना खाना बनाते हैं, ठीक है। ये जो अपना खाना खुद बनाते हैं, ऐसे तो उसे ऑटोट्रॉप्स ही कहते हैं, और वो सारे होते हैं ग्रीन प्लांट्स सनलाइट की हेल्प से। हेटरोट्रॉप्स जो खाना अपना कुकिंग और खाने बनाने में अंतर है, हम कुक करते हैं, मतलब गाजर प्रोड्यूस नहीं कर रहा अपनी बॉडी से, तो वो हो गया वो, ठीक है। अब आप चलते हैं सीक्रीशन में, ठीक है। सीक्रीशन में चले चलते हैं सीक्रीशन है। रेस्पिरेशन के बाद आता है सीक्रीशन। सीक्रीशन होता है ह्यूमंस के लिए removal of nitrogenous waste. Humans so.
का रिमूवल पार्ट होता है, ठीक है। तो रिमूवल पार्ट एक्सेक्शन, रिमूवल पार्ट को एक्सेक्शन कहते हैं, मतलब स्टूल को, और नाइट्रोजनियस वेस्ट मतलब यूरिन को। यूरिन को आपको क्या, यूरिन को कहते हैं सीक्रीशन, ठीक है, यही होता है। और यहाँ पर बहुत सारे ट्रीज़ के लिए भी दे रखा है, ट्रीज़ में गम्स और रिसम्स होता है, ठीक है। जो ये गम होता है, ये जो प्लांट के वेस्ट होते हैं ह्यूमन उसका इस्तेमाल करते हैं। तो मतलब ऐसे ह्यूमंस हर चीज़ का इस्तेमाल ही कर रहे हैं, जो वेस्ट होता है ह्यूमन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं। रिस्पॉन्सिवनेस, रिस्पॉन्सिवनेस होता क्या है? रिस्पॉन्सिवनेस होता है जो स्टिमुलस हम प्रोवाइड करते हैं और जो रिएक्ट करे। जैसे हम किसी गर्म चीज़ को छुए तो उसे छोड़ देते हैं, तो रिस्पॉन्सिवनेस होता है, ठीक है। ये कैसे पता चलता है? हमारे हाथों में नर्व सेल्स की लेयर्स होती है, ठीक है, तो वो हमारे ब्रेन में जाती है और स्पाइनल कॉर्ड उसे मैसेज करता है कि छोड़ दो क्योंकि ये गर्म है, हम विड्रॉ नहीं कर पाते, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी दे रखे हैं। The moment your teacher enter your class you, हाँ जैसे टीचर आई, ऐसे कुछ कुछ बच्चे बुरे होते हैं तो वो बस हम रिस्पॉन्स करते ज़रूर हैं। अगर कोई बंदा रिस्पॉन्स नहीं करे तो मतलब वो प्रॉब्लम है उसमें, बस रिस्पॉन्स हम करते ज़रूर है किसी बात की चीज़ों पर, तो वो रिस्पॉन्सिवनेस होता है। तो वो भी एक लिविंग बीइंग की, बस अगर जैसे हम कंप्यूटर में एंटर दबाते हैं वो तो रिस्पॉन्स, बस उसे प्रोग्राम किया गया है, तो वो एक तरह से लिविंग नहीं है, बस कहेंगे तो वो लिविंग है, बस वो पूरी तरह से एक लिविंग नहीं है। शायद कुछ समय बाद रोबोट्स लिविंग बन जाए, वो अपने तरह से काम रिप्रोड्यूस के बारे में यहाँ पर लिखा all living beings plant and animal react to stimuli, मैंने यहाँ पर लिखा ही है। और वही मैंने लोकोमोशन के बारे में बताया था कि प्लांट पांच तरह का लोकोमोशन करता है, वो स्टिमुलस के कारण ही होता है। लाइट, ठीक है, water, gravity, touch, chemicals, chemo, ठीक है। अब वो भी मैं आपको बाद में बताऊंगा। चलिए, रिप्रोडक्शन, ऑफ स्प्रिंग। रिप्रोडक्शन बहुत तरह के होते हैं, ठीक है। रिप्रोड्यूस मतलब जो हमारे विरासत देना, ठीक है, बच्चे करना, उन्हें रिप्रोडक्शन कहते हैं। All plants and animal reproduce and give birth to their own kind. ऐसा नहीं हो सकता कि कुत्ता जो है इंसान को रिप्रोड्यूस करे, इंसान इंसान को प्रोड्यूस करता है, कुत्ता कुत्ते को प्रोड्यूस करता है। That dog rebirths dog. अब ये प्रोसेस रिप्रोडक्शन दो तरह के होते हैं, यूनिसेलुलर एंड यूनिसेलुलर और बाइसेक्सुअल। यूनिसेलुलर नहीं, यूनिसेक्सुअल। यूनिसेलुलर मतलब मल्टी ऑर्गेनिज्म ही होता और बा यूनिसेक्सुअल ऑर्गेनिज्म जैसे अमीबा। अमीबा जो होता है बाइनरी फ्यूजन से ही रिप्रोड्यूस करता है। बस जो उसकी कॉपी होती है, मतलब जितने भी कॉपी होती है उनमें कोई वेरिएशन नहीं आता। ये जो, ये सब जेनेटिक्स की बात है जो वो टेंथ में हम पढ़ते हैं। बस सिक्स्थ में अगर आप ये सब जानोगे तो ग्लिम्स मिलेगा। और ये लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स की स्टार्टिंग ही है जिसमें रिप्रोडक्शन के बारे में दे रखा है, जो लिविंग का पार्ट होता है, ठीक है, लिविंग का पार्ट होता है। यहाँ पर एनिमल्स और नॉन एनिमल्स और प्लांट में डिफरेंस बिटवीन भी दे रखा है। पहले मैं आपको बताता हूँ लिविंग के बारे में। All plant and living reproduce and give birth to their own kind. Male के पास होता है स्पर्म और फीमेल के पास होता है ओवरी। अगर मेल और ओवरी रीफ्यूज होती है फीमेल के यूट्रस फैलोपियन ट्यूब में, और तो उससे जाइगोट बनता है। एम्ब्रियो, जाइगोट के बाद एम्ब्रियो, फिर बहुत कुछ बन के बेबी प्रोड्यूस होता है। बस कुछ कुछ ऐसे भी होते हैं जैसे amoeba, hydra, hydra binary fuse, hydra होता, हाइड्रा भी रिप्रोड्यूस करता है बस यूनिसेलुलरली, बस जो उनकी मल्टीपल कॉपीज होती है उसमें कोई वेरिएशन नहीं होता। बस जब रिप्रोडक्शन बाइसेक्सुअली होता है तो जो उनके बेबीज होते हैं उनमें वेरिएशन आता है, वो इम्प्रूव्ड होते हैं, उनसे परफेक्ट हो, इनसे बेटर होता है। परफेक्ट तो इस दुनिया में कोई नहीं है, बेटर होते हैं, ठीक है। एक बार चलो हम रीड कर लेते हैं प्लांट और animal. Animal move from place to another in search of food and shelter, ठीक है। एनिमल्स, एनिमल्स में हम भी आते हैं, ठीक है। Plant, plant do not move and fix to one point because they बस खाने के लिए जाते हैं, एक जगह ही रखे रहते हैं, बस खाने के लिए जाते हैं, उनकी रूट्स बढ़ती है, ब्रांचेस बढ़ती है, ठीक है। Animal can not prepare food with the can not with the help of carbon dioxide water, ठीक है। ये तो मैंने बता दिया था कि फूड अपने आप से, न्यूट्रिशन अपने आप से नहीं बना सकते, ये न्यूट्रिशन का पार्ट है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के हेल्प से। बस प्लांट बनाते हैं अपना खाना वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड के हेल्प से, जिससे ग्लूकोज बनता है, ऑक्सीजन बनता है, वाटर बनता है। बस प्लांट रेस्पिरेशन करते हैं रात को, ऐसा नहीं है कि प्लांट रेस्पिरेशन नहीं करते हैं, प्लांट को भी एनर्जी चाहिए रेस्पिरेशन करने के लिए, ऑक्सीजन जरूर चाहिए। वो एक पॉइंट आएगा इसी में, नहीं आएगा तो मैंने एक्स्ट्रा बता दिया है। प्लांट।
एनिमल स्टॉप, ये भी मैंने आपको बता रखा है, सर्टेन लिमिट की हाइट में बस उनकी इंजरी ठीक होती रहती है, इंजरी भी ठीक होती है, एक टाइम आता है वो मर ही जाएँगे। बस जो प्लांट होते हैं उन, उनकी ग्रोथ हमेशा होती ही रहती है। और फिर animal body is compact and grow some type, animal की बॉडी जो होती है कॉम्पैक्ट होती है, grow somewhat uniformly all around, ठीक है, हर तरफ से ग्रो करते हैं, हैंड से भी, लेग से भी, आँख से भी, ऐसा नहीं है कि एक ही तरफ से हाथ ही बढ़ता जा रहा है, मतलब पूरी तरफ से करते हैं। बट जो प्लांट होते हैं टिप ऑफ द ब्रांचेस से ही बढ़ते रहते हैं, ठीक है, टिप से ही बढ़ के ऊपर जाते रहते हैं, ब्रांचेस ये सबसे नहीं बढ़ते, उसे मेरिस्मेटिक टिश्यू भी कहते हैं, मेरिस्मेटिक सेल भी कहते हैं, ये भी एक पार्ट है वो आकर, ठीक है। Animal show quick and sudden response to, जो एनिमल्स होते हैं वो क्विक और सडन रिस्पॉन्स दिखाते हैं, ठीक है, बस जो प्लांट होते हैं वो थोड़ा स्लो दिखाते हैं। तो चलो इस वीडियो में आपको अगर कुछ समझना है तो कमेंट कीजिए, और, और नॉलेज और नॉलेज ऑफ बायो गेन करना चाहे तो मेरी वीडियो देखते रहिए।